गिनिती, अध्याय, 12, कुलपद, 16 मुसा ने तो एक कूशी इस्त्री के साथ ब्यहा कर लिया था सो मरियम और हारून उसकी उस ब्याहिता कूशी इस्त्री के करण उसकी निंदा करने लगे उन्हों ने कहा क्या यहावा ने केवल मुसा ही के साथ बाते की है क्या उसने हमसे भी बाते नहीं की उनकी यह बात यहवा ने सुनी मुसा तो प्रित्वी भर के रहने वाले सब मनुश्यों से बहुत अधिक नम्रस्वभाव का था सो यहवा ने एका एक मुसा और हारून और मर्यम से कहा तुम तीनों मिलाप वाले तंबू के पास निकल आओ तब वे तीनों निकल आए तब यहवा ने बादल के खंबे में उतर कर तंबू के द्वार पर खड़े होकर हारून और मर्यम को बुलाया सो वे दोनों उसके पास निकल आए तब यहोवा ने कहा मेरी बाते सुनो यदि तुम में कोई नभी हो तो उस पर मैं यहोवा दर्शन के द्वारा अपने आपको प्रगट करूँगा या सौपन में उससे बाते करूँगा परन्तु मेरा दास मूसा ऐसा नहीं है वो तो मेरे सब घरानों में विश्वास युग्या है उससे मैं गुप्त रीती से नहीं परन्तु आमने सामने और प्रत्यक्ष होकर बाते करता हूँ और वो यहोवा का स्वरूब निहारने पाता है सो तुम मेरे दास मूसा की निंदा करते हुए क्यों नहीं डरे तब यहोवा का कोप उन पर भढ़का और वो चला गया तब वो बादल तंबू के उपर से उठ गया और मर्यम कोर से हिम के समान श्वेद हो गई और हारून ने मर्यम की ओड़ दृष्टी की और देखा कि वो कोरिन हो गई है तब हारून मूसा से कहने लगा हे मेरे प्रभू हम दोनों ने जो मूर्खता की वरन पाप भी किया यह पाप हम पर ना लगने दे और मर्यम को उस मरे हुए के समान ना रहने दे जिसकी देह अपनी मा के पेट से निकलते ही अधगा लिया हो सो मूसा ने यह कहकर यहुवा की दुहाई दी कि हे इश्वर कृपा कर और उसको चंगा कर यहुवा ने मूसा से कहा यदि उसका पिता उसके मुह पर धुका ही होता तो क्या साथ दिन तक वो लज्जित न रहती सो वो साथ दिन तक च्छावनी से बाहर बंद रहे उसके बाद वो फिर भीतर आने पाए सो मर्यम साथ दिन तक च्छावनी से बाहर बंद रही और जब तक मर्यम फिर आने न पाई तब तक लोगों ने प्रस्थान ना किया उसके बाद उन्होंने हसे रोत से प्रस्थान करके पारान नाम जंगल में अपने डेरे खरे किये गिनती, अध्याय, बारह, कुलपद, सोलह मूसा ने तो एक कूशी इस्त्री के साथ ब्याह कर लिया था सो मर्यम और हारून उसकी उस ब्याहिता कूशी इस्त्री के करण उसकी निंदा करने लगे उन्होंने कहा, क्या यहवा ने केवल मूसा ही के साथ बाते की है क्या उसने हमसे भी बाते नहीं की उनकी यह बात यहवा ने सुनी मुसा तो प्रित्वी भर के रहने वाले सब मनुश्यों से बहुत अधिक नम्र स्वभाव का था सो यहवा ने एका एक मुसा और हारून और मर्यम से कहा तुम तीनों मिलाप वाले तंबू के पास निकल आओ तब तीनों निकल आए तब यहवा ने बादल के खंबे में उतर कर